ये वीरों की भूमी है जी ये वीर माताओं की भूमी है जो अपने गोच से वीरों को जन्म देती हैं जो वीर मात्र भूमी की रक्षा के लिए 2400 घंटे अपने आप को खपाते रहते हैं साथियों ये जे साइनिकों की भूमी है ये साइनि परिवारों की भूमी है यहां के लोग कभी भूल नहीं सकते कि पहले की सरकारों ने उनके साथ किस तरह का वर्ताव किया वन रैंक वन पैंशन के नाम पर कैसे उन्हें दोखा दिया अभी हम लदाक के एक पुर्वसाइनिक से बात कर रहे थे जीवन सेना में पिताया था उसको पक्का घर हमारे आने के बाद मिल रहा है साथियों उनको निवर्त हो गए भी 30-40 साल हो गए है साथियों सेन्य परिवार हमारी सम्वेदन सिल्टा को भली बाती समझता है यह हमारी है सरकार है जिसने दा चार दसकों के इंतजार के बाद वन रैंक वन पैंशन को लागू किया हमारे पुर्वसेनिकों को एरियर का पैसा दिया है इसका बहुत बड़ा लाब हिमाचल के हर परिवार को हुआ है साथियों हमारे देश में दसकों तक वोट बैंक की राजनिती हुई है अपना अपना वोट बैंक बनाने की राजनिती ने देश का बहुत नुक्षान किया है हम वोट बैंक बनाने के लिए नहीं हम नए भारत को बनाने के लिए काम कर रहे हैं जब दे राष्ट के नम निर्मार का हो जब लक्ष आत्मंदिर भर भारत का हो जब इरादा एक सो तीस करोड देश वास्यों की सेवा और उनका कल्यार करने का हो तो वोट बैंक नहीं बनाये जाते सभी देश वास्यों का विश्वास जीता जाता है इसलिए हम सबका सांथ, सबका अभिकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास की भावना से आगे बढ़ रहे हैं सरकार की योजनाओं का लाप सब को मिले, हर गरीब को मिले, कोई गरीब छूटे नहीं अब यही सरकार की सोच है और इसी एप्रोच से हम काम कर रहे हैं हमने शत्प्रतिशद लाब, शत्प्रतिशद लाबार्ति तक पहुचाने का बिड़ा उठाया है लाबार्तियों के सेचुरेशन का प्रन लिया है शत्प्रतिशद ससक्तिकरण यानि भेदभाव खत्म, सिफारीस खत्म, तुष्ट्रीकरण खत्म शत्प्रतिशद ससक्तिकरण यानि हर गरीब को सरकारी योजनाओं का पूरा लाब मुझे ये जानकर अच्छा लगा कि जैराम जी के नेत्रतों में हिमाचल प्रदेश इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहा है हर गर चल योजना में भी हिमाचल नब्बे प्रतिशत गरों को कवर कर चुका है किन्नोर, लाहुच्पिती, चंबा, हमीवपूर जैसे जिलों में तो शत्प्रतिशत कवरेज हासिल की जा चुकी है चाथियो, मुझे आध है, 2014 से पहले जब मैं आपके पीच आता था तो कहता था कि भारत दुनिया से आँख जुका कर नहीं, आँख मिला कर बात करेगा आज भारत मजबूरी में, आज भारत मजबूरी में दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाता है और जब मजबूरी में दोस्ती का हाथ बढ़ाता है न, तो ऐसे बढ़ाता है बलकि आज भारत मदद करने के लिए हाथ बढ़ाता है और हाथ ऐसे करके ले जाता है